नमस्कार दोस्तों आप दिखें ने अन्डिसी न्यूस मैं हूँ आपके साथ अरचना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ चटपड़ी और स्पेशल स्टोरी तो दोस्तों आज आपके लिए क्या है स्पेशल आईए देखते हैं मुकेश अम्बानी भारत के सबसे बड़े अमीर बिजनसमेन है एशिया के सबसे अमीर परिवारों में से एक अम्बानी परिवार है अकसर देखा गया कि सोशल मीडिया पर अम्बानी परिवार की खबरे सूर्खिया बन चाती है आपको बता दे मुकेश अम्बानी को रॉयल चीना बहुत अच्छा लगता है आलिशान महल से कम नहीं है उनके बंगले उनके हर बंगले की चीज बहुत महंगी है आपको ये चान्द कर हैरानी होगी कि मुखेश अबानी जब भी घरसे जाते हैं भी पात का खुलासा किया है कि वो अपनी जेब में कितने पैसे रखते हैं जेब में पैसे नहीं रखते हैं मुकेश अमबानी आपको बता दें कि मुकेश अमबानी ने HT डिलर्शिप समिट में इस बाद का खुलासा किया था कि वो जेब में ना तो पैसे रखते हैं और ना ही कोई credit card डगते हैं मुकेश अमबानी ने बताया कि उनके सारे ही bills उनके साथ जो लोग होते हैं वही भरते हैं मुकेश अमबानी ने कहा पैसा में लिए माइने नहीं रखता पैसा तो महज एक संसाधन है जो company के लिए जोकिम लेने का काम करता इसे flexibility भी मिलती है मैं अपनी जे में ना पैसे रखता हूँ और ना ही credit card बहुत कम लोग इस बात को जानते होंगे बच्पन से लेकर अब तक मैंने जे में पैसे नहीं रखे हैं पांच उपए मिलते थे बच्चों को बांड देता था मुकेश अंबानी की पतनी नीता अंबानी ने अपने एक interview में कहा था कि जब मेरे बच्चे स्कूल जाते थे तो मैं उनको हर शुकरवार पांच उपए ही देती थी जिससे वो स्कूल केंटीन में खाना खाते थे एक समय की बात है जब मेरा बेटा अनंत दोड कर मेरे पास आया और बोला कि 10 रुपे चाहिए जब मैंने सवाल पूछा कि क्यों चाहिए पैसे तो वो बोला स्कूल के दोस्त मेरा मज़ा को डाते हैं कहते हैं सिर्फ 5 रुपे लाता है तो अंबानी है या फिर बिखारी सबसे महंगे घर में रहते हैं अंबानी और परिवार आपको बता दें कि मुकेश अंबानी देशके सबसे महंगे घर एंटीरिया में रहते हैं मुकेश अंबानी का एंटीरिया घर अल्टा माउंट में है और इस घर की तीन हालिपेड रहते हैं इस घर में स्वीमिंग पुल और स्पा रूम भी है दोस्तों अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई तो हमारी स्टोरी को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले और हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब